दोस्तों, कल के वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था कि Japan के तरफ से हथियारों को एक्सपोर्ट करने के इरादे के बाद जहां पे टाइगी क्लास सबमरीन को लेके एक संभावनाएं बना हुआ है, तो वहीं पे इससे भी अधिक संभावनाएं Japan के और एक हथियार को लेके बना है। दोस्तों, ये हथियार है ShinMaywa US-2 air sea rescue amphibious plane का। दोस्तों, Indian Navy के तरफ से इस तरीके के एयरक्राफ्टों को Japan से खरीदने का इरादा करीबन एक दशक पहले जताया गया था, पर बीते एक दशक में दोनों देशों के बीच में एयरक्राफ्टों को लेके कोई बड़ा काम नहीं हो सका। पर दोस्तों, इस तरीके के हथियारों के एक्सपोर्ट को लेके Japan के तरफ से उठाए जाने वाले कदम के बाद फिर से एक बार US-2 एयरक्राफ्टों को लेके संभावनाएं बढ़ते जा रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को US-2 एयरक्राफ्टों को लेके भारत के और Japan के बीच में कब कब और क्या क्या बातें हुआ था और भारत को क्यों US-2 एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है, इसके बारे में तो बताऊंगा ही, साथ में ये भी बताऊंगा कि Japan की तरफ से उठाया गया कदम के बाद क्या अब Japan भारत को US-2 एयरक्राफ्टों को बेच सकता है और क्या भारत Japan से US-2 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके आगे बढ़ेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, ShinMaywa US-2 असल में Japanese सेल्फ डिफेंस फोर्सेस के लिए निर्माण किया गया बड़े आकार के शॉर्ट टेक ऑफ और लैंडिंग amphibious aircraft है। इसके डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग का काम seaplane specialist माने जाने वाले ShinMaywa कंपनी के तरफ से किया गया है। हालांकि ये Japan के लिए निर्माण किया गया कोई पहला seaplane नहीं है, बल्कि इससे पहले कंपनी के द्वारा इसी तरीके का एक seaplane 70 के दशक में बनाया गया था, जिसे ShinMaywa US-1A aircraft कहा जाता है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को संपूर्ण रूप से Japanese maritime self defence force के लिए बनाया गया है, ताकि ये जापानीज बेड़े में ऑलरेडी इस्तेमाल होने वाले US-1A fleet को रिप्लेस कर सके और Japan इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में एयर सी रेस्क्यू एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल करना चाहता है। हालांकि इसके अलावा US-2 एयरक्राफ्टों को कई तरीके के अन्य मिशनों में इस्तेमाल किया जा सकता है, जिनमें फायर फाइटिंग से शुरू करके डिजास्टर मैनेजमेंट और रेस्क्यू से शुरू करके रिप्लेनिशमेंट के लिए भी। हालांकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के इन कैपेबिलिटी को देखने के बाद Indian Navy और Indian Coast Guard के तरफ से भी Japan से US-2 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके एक संभावनाओं को जताया गया था और इन एयरक्राफ्टों को लेके इंडिया भी काफी अधिक इंटरेस्टेड है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक पहली बार साल 2010 में Indian Navy के तरफ से ऐसे 12 से 18 US-2 amphibious एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट जताया गया। बेसिकली Indian Navy इस तरीके के एयरक्राफ्टों को सर्च एंड रेस्क्यू एयरक्राफ्ट के रूप में अपने बेड़े में इस्तेमाल करना चाहता है। रिपोर्ट के मुताबिक Indian Navy इसके लिए कम से कम 1.65 बिलियन डॉलर तक खर्चा करने के लिए तैयार है। Indian Navy के बाद Indian Coast Guard के तरफ से भी एयरक्राफ्टों को लेके इंटरेस्ट जताया गया और ये बताया जाने लगा कि Indian Coast Guard भी Indian Navy के बाद कम से कम ऐसे 3 एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदना चाहता है। साथ ही साथ दोस्तों, उस दरमियान ये भी खबर आया था कि Indian Navy के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को अगर खरीदा जाता है तो नेवी इसका इस्तेमाल अंडमान निकोबार कमांड के नजदीक करेगा और संभावित ये एयरक्राफ्ट अंडमान निकोबार कमांड में ही स्टेशन हो।
जहां से समुद्र के अंदर रेस्क्यू मिशनों को भी अंजाम दिया जा सके और इन एयरक्राफ्टों के द्वारा आसपास के क्षेत्र के ऊपर भी नजर रखा जा सके। इंडिया के अथॉरिटी के द्वारा उस दरमियान इस बात का भी जिक्र किया गया था कि इन एयरक्राफ्टों को भारत में ही लाइसेंस एग्रीमेंट के तहत असेंबल किया जाए। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि ऐसे अगर भारत में असेंबल होता है तो एयरक्राफ्टों की कीमत जापान के मुकाबले में करीबन 25 प्रतिशत तक घट सकता है। हालांकि इसे लेके इंडिया और जापान के अधिकारियों के बीच में एक साल के बाद मतलब साल 2011 से एक तरीके का नेगोशिएशन भी शुरू हुआ। दोस्तों, जब US-2 एयरक्राफ्टों को लेके भारत और जापान के बीच में चर्चा शुरू हुआ तो ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जापान के द्वारा एक्सपोर्ट किए जाने वाले हथियारों में पहला हथियार बनने जा रहा था। हालांकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से जापान के द्वारा हथियारों का निर्माण तो किया गया है, लेकिन किसी भी देश को एक्सपोर्ट नहीं किया गया। दोस्तों, 2011 से लेकर 2016 मतलब पांच साल तक जापान और इंडिया के बीच में इन एयरक्राफ्टों को लेकर कौन से स्तर में बातचीत हुआ और बातचीत कहां तक चला इसके बारे में कोई जानकारी तो नहीं है, लेकिन साल 2016 में फिर से एक बार इन एयरक्राफ्टों का चर्चा होना शुरू हुआ जब ShinMaywa कंपनी के तरफ से एयरक्राफ्टों के प्राइस को घटाने का बात कहा गया और एयरक्राफ्टों के कीमत पर यूनिट कॉस्ट करीब करीब 113 मिलियन डॉलर तक करने का बात कहा गया। दोस्तों, ये भारत के लिए एक बड़ा अचीवमेंट था क्योंकि माना जाता है कि पांच साल के दरमियान भारत और जापान के नेगोशिएशन के कारण ही एयरक्राफ्टों की कीमत को कम करना संभव हो पाया। और दोस्तों, उस दरमियान ये भी खबर चर्चा में था कि शायद भारत और जापान नवंबर 2016 तक एयरक्राफ्टों को लेके एक डील के ऊपर हस्ताक्षर कर ले, पर दोस्तों तब के डिफेंस मिनिस्टर स्वर्गीय मनोहर पारिकर के द्वारा इस डील को एक तरीके से स्थगित कर दिया गया। डील को स्थगित करने के पीछे कारण क्या था इसका तो कोई डिटेल जानकारी बाहर नहीं आया, लेकिन कई जगहों में बताया जाता है कि प्राइस नेगोशिएशन एक प्रमुख मुद्दा था। हालांकि साल 2016 में डील स्थगित होने के बाद फिर से साल 2018 में एयरक्राफ्टों को लेकर चर्चा शुरू हुआ जब मार्च महीने में जापान के एम्बेसडर के द्वारा भारत के एक संस्था को इंटरव्यू देते हुए बताया गया कि दोनों देशों के बीच में अभी भी एयरक्राफ्टों को लेके नेगोशिएशन चल रहा है। हालांकि इसके एक महीने के बाद ही ShinMaywa और भारत के एक प्राइवेट कंपनी महिंद्रा ग्रुप के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर भी हस्ताक्षर हुआ, जो बेसिकली भारत के अंदर फ्यूचर सेल को मजबूत करने को लेके और सेल के बाद आफ्टर सेल सर्विस को लेके था। मतलब ShinMaywa कंपनी के तरफ से इंडिया को US-2 एयरक्राफ्टों को बेचने को लेके प्रयास अभी भी चलाया जा रहा है और जापानीज अथॉरिटी का ये भी कहना है कि भारत के द्वारा भी जापान के साथ इसे लेके बातचीत किया जा रहा है। दोस्तों, 2018 के बाद फिर से 2022 में US-2 एयरक्राफ्टों को लेकर चर्चा इसलिए हो रहा है क्योंकि जापान के तरफ से अपने हथियारों के सेल के जो रेस्ट्रिक्शन है उसे हटा के 12 देशों को हथियार बेचने का तैयारी किया जा रहा है, जिनमें भारत भी शामिल है। दोस्तों, जापान के द्वारा अगर अपने हथियारों के एक्सपोर्ट के रेस्ट्रिक्शन को हटाया जाता है तो जापान अपने द्वारा डेवलप किया हुआ कई तरीके के हथियारों को एक्सपोर्ट कर सकता है, जिनमें एयरक्राफ्टों से शुरू करके सबमरीन, मिसाइल से शुरू करके आर्मर्ड व्हीकल और टैंक तक शामिल है।
और अगर भारत की तरफ से जापान के साथ कभी भी किसी एक हथियार को लेकर कोई चर्चा हुआ है तो वो है US-2 aircraft. और इसका मतलब ये है कि जापान इस रेस्ट्रिक्शन को हटाने के बाद भारत के साथ इस चर्चे को और एक कदम आगे बढ़ा सकता है। दोस्तों अब बड़ा बात यह है कि Indian Navy को इस तरीके के एयरक्राफ्टों का क्या आवश्यकता है। दोस्तों US-2 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये एक amphibious search and rescue aircraft है जो किसी भी खराब कंडीशन में फंसे हुए जहाज से जहाज के क्रू को रेस्क्यू करने में इस्तेमाल हो सकता है। इवन लड़ाई के दरमियान इन एयरक्राफ्टों को पानी के अंदर से क्षतिग्रस्त हुए जहाज के क्रू को रेस्क्यू करने के अलावा जहाज तक हथियार और अन्य इक्विपमेंटों के साथ साथ स्पेयर पार्ट्स सप्लाई करने में भी किया जा सकेगा। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जहां पे हेलीकॉप्टरों के पास कुछ लिमिटेड कैपेबिलिटी होता है तो वहीं पे इस तरीके के जहाज बड़े मात्रा में वजन और इक्विपमेंटों को लेकर उड़ान भर सकता है। और दूसरी तरफ समुद्र के अंदर जिस क्षेत्र में कोई लैंडिंग स्ट्रिप नहीं होता है वहां पे इस तरीके के जहाज को पानी में आसानी से उतार के रिप्लेनिशमेंट का काम किया जा सकता है। रेस्क्यू के लिए भी ऐसे जहाजों को पानी में उतार के रेस्क्यू करना काफी आसान होता है। हालांकि इसके अलावा छोटे छोटे आइलैंड के नजदीक इक्विपमेंटों के सप्लाई के लिए भी ऐसे जहाज काफी आवश्यक है, क्योंकि ऐसे आइलैंडों में डिफेंसिव इक्विपमेंटों का तो आवश्यकता होता है, लेकिन यहाँ पे सप्लाई के लिए एयर स्ट्रिप नहीं होता है। जहाजों के द्वारा सप्लाई कई समय टाइम टेकन भी होता है और कई समय खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि उस दरमियान अगर जहाज के ऊपर हमला हो जाता है तो ये जहाज को बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। पर US-2 जैसे एयरक्राफ्ट काफी तेज रफ्तार से ऐसे आइलैंडों के डिफेंस के लिए सप्लाई भी कर सकता है और आकार में ये इतना बड़ा भी नहीं है कि दुश्मन के नजर में दूर से पकड़ा जा सके। दोस्तों अब चलिए थोड़ा shinmaywa US-2 एयरक्राफ्टों के बारे में डिटेल में जानते हैं। दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये असल में 18 दिसंबर साल 2003 में अपना पहला उड़ान भरा था, जबकि इसे 30 मार्च 2007 में Japanese maritime self defence force में इंट्रोड्यूस किया गया। साल 2003 से लेकर अब तक ऐसा टोटल 6 एयरक्राफ्टों को निर्माण किया गया है, जबकि दो और भी एयरक्राफ्ट के निर्माण का एक्सपेक्टेशन रखा गया है। हालांकि जापानीज बेड़े के लिए ऐसे कितने एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा इसका कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन अगर US-1A एयरक्राफ्टों को देखा जाए और अगर US-2 के द्वारा संपूर्ण रूप से उस बेड़े को रिप्लेस करना है तो Japanese maritime self defence force को कम से कम ऐसे 50 से अधिक एयरक्राफ्टों को खरीदना पड़ेगा। दोस्तों एयरक्राफ्टों के अगर कैपेबिलिटीज को देखा जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस तरीके के एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करने के लिए कम से कम 11 क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें दो पायलट, एक सर्च एंड रेस्क्यू कोऑर्डिनेटर, दो ऑनबोर्ड मेंटेनेंस पर्सनल, तीन डिलीवरी, दो पैरामेडिक्स और एक सेंसर ऑपरेटर होता है। हालांकि अगर एयरक्राफ्ट के कैपेसिटी को देखा जाए तो ये 20 पैसेंजर या फिर 12 स्ट्रेचरों को लेकर उड़ान भर सकता है। दूसरी तरफ अगर एयरक्राफ्ट के आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई 33.46 मीटर मतलब 109 फीट 9 इंच के आसपास है, जबकि विंग स्पैन 33.15 मीटर मतलब 108 फीट 9 इंच के आसपास है। एयरक्राफ्ट के हाइट 9.8 मीटर मतलब 32 फीट 2 इंच के आसपास है, जबकि इसके विंग एरिया करीब करीब 135.8 मीटर स्क्वायर मतलब 1462 स्क्वायर फीट के आसपास है। एयरक्राफ्ट के एम्प्टी वेट 25,630 किलोग्राम है, जबकि इसका ग्रॉस वेट 55,000।
148 किलोग्राम है। एयरक्राफ्ट के maximum take off weight land configuration में करीबन 47,700 किलोग्राम के आसपास है। एयरक्राफ्ट में चार Rolls Royce A E two one double zero J turboprop engine का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 3424 किलोवाट या फिर कहे तो 4592 हॉर्स पावर के आसपास है। एयरक्राफ्ट में एक T eight hundred turboshaft engine का भी इस्तेमाल किया गया है, जिसका क्षमता 1017 किलोवाट के आसपास है और ये compressor for boundary layer control के लिए होता है। एयरक्राफ्ट के हर एक प्रोपेलर में छह ब्लेड होता है, जबकि एयरक्राफ्ट की अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो अधिकतम 560 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जबकि इसका क्रूजर स्पीड करीब करीब 480 किलोमीटर पर आवर है। इसका स्टॉल स्पीड करीब करीब 90 किलोमीटर पर आवर है, जबकि इसका रेंज 4700 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग 7195 मीटर मतलब 23,606 फीट है। वहीं पे दोस्तों अगर एयरक्राफ्ट को ग्राउंड में इस्तेमाल किया जाता है तो इसका टेक ऑफ डिस्टेंस करीब करीब 490 मीटर मतलब 1610 फीट है, तो वहीं पे इसके लैंडिंग डिस्टेंस करीबन 1500 मीटर मतलब 4900 फीट के आसपास है। जबकि पानी में ये और भी कम डिस्टेंस से टेक ऑफ कर सकता है और पानी में इसके टेक ऑफ डिस्टेंस केवल मात्र 280 मीटर मतलब 920 फीट है, जबकि लैंडिंग डिस्टेंस 330 मीटर मतलब 1080 फीट के आसपास है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।